हम लोगों को बहुत खुशी हो रही है कि हम लोगों को सानिध्य मिला भगवान का, भगवान के पास आने का जाने का जो है। जब मंदिर है तो मूर्तियां तो रहेंगी ही, स्वास्तिक बना हुआ है, कमल की आकृति बनी हुई है और बहुत सी मूर्तियों की है उसमें आकृति।
जी जी जी। अच्छा गुरुजी, गुरुजी सबसे पहले कैमरे पे आपका पूरा परिचय जानना चाहेंगे, शुभ नाम जानना चाहेंगे।
हमारा नाम Jitendra Nath Vyas है।
जी गुरुजी, आप लोग परिवार की तरफ से एक याचिका पड़ी थी, व्यास तहखाना जो आप लोग पूजा करते आते थे पुराने प्राचीन में।
तो हम लोगों को आज जो है बहुत खुशी हो रही है कि हमको जो फिर से अपने जो है पूजा करने का उस स्थान पर हमारे तहखाने में अपने अवसर मिला, ये बहुत खुशी की बात है।
जी जी गुरुजी, उन्नीस सौ तिरानवे में तत्कालीन सरकार ने उसको जबरन बंद कर दिया गया था।
बंद कर दिया गया था।
अब इतने सालों बाद आपको अपना जगह वापस मिला है, इस पे क्या कहना चाहेंगे और किस तरीके से वहाँ पूजा हुई बीती रात?
अब कहना क्या है, हम लोगों को बहुत खुशी हो रही है कि हम लोगों को सानिध्य मिला भगवान का, भगवान के पास आने का जाने का जो है, और क्या कह सकते हैं।
जी किस तरीके से कौन-कौन लोग मौजूद थे, कितने घंटे पूजा चली गुरुजी, उसके बारे में जानना चाहेंगे।
वहाँ पर समझ लीजिए कि पांच पुजारी थे मंदिर के ट्रस्ट के
जी भैया आवाज़ आ रहा है।
और व्यास परिवार के लोग वहाँ थे।
जी आप लोग व्यास परिवार के सारे लोग।
जी, व्यास परिवार के लोग थे हम लोग, और जो है कि मुथा जैन जी थे अधिकारी, डी एम साहब थे आर एस लिंगम, और कमिश्नर साहब थे मंडलायुक्त, ये सब लोग वहाँ पर मौजूद थे।
जी जी गणेश्वर शास्त्री जी भी वहाँ।
हाँ, तो बोले तो द्रविड़ गणेश्वर शास्त्री द्रविड़ जी भी वो भी था मौजूद थे पूजा में।
जी गुरुजी, एक बात आ रही है, हम कहना चाहेंगे कि मुस्लिम पक्ष लगातार ये कह रहा है कि वहाँ कोई मूर्ति और कुछ नहीं है। आप बताएं, आप परिवार से हैं, वहाँ क्या-क्या है अवशेष, क्या-क्या चीज़ें हैं?
वो स्वयंभूलिंग का मंदिर है आदि विशेश्वर का।
जी जी
ये सब जो बोलते हैं वो ना मिथ्या है, झूठ बोलते हैं।
जी
जब मंदिर है तो मूर्तियां तो रहेंगी ही, और फिर स्वयंभूलिंग का मतलब क्या होता है?
जी जी
जो अपने से प्रकट हुआ हो, है ना।
जी
तो अगर आप तोड़ भी देते हैं ऊपर से तो भी नीचे वो जो है उनका आकृति मिलेगी।
जी
स्वयंभूलिंग का मतलब ये होता है कि अपने से प्रकट होना है ना। तो मंदिर तो था ही, मंदिर है, मंदिर रहेगा हमेशा वो। अभी ऊपर से किसी चीज़ को ढक देंगे तो ऐसे थोड़ी होता है।
और दीवालों पे भी सनातन धर्म के भगवान की किस किस भगवान की बनी हुई है?
हाँ, दीवालों पर भी स्वास्तिक बना हुआ है, कमल की आकृति बनी हुई है और बहुत सी मूर्तियों की है उसमें आकृति।
जी जी। अच्छा गुरुजी, एक आखिरी सवाल, उस समय किस तरीके से पूजा होती थी आपके परिवार द्वारा, सुबह शाम दैनिक किस तरीके से,
हाँ, तो उसमें रामायण होता था, जिसे भागवत का पाठ होता था, ये सब लोग वहाँ पर पूजा करते थे हमारे पूर्वज लोग।
और दैनिक आरती वारती भी होती
हाँ, आरती भी होता था, रामायण होगी तो आरती होते ही रहा, रामायण की, रामायण भागवत की आरती होती थी, हम लोग वहाँ पूजा पाठ करते थे।
जी जी। अब आगे अब आगे वो बाकी आम श्रद्धालुओं के लिए भी खोला जाएगा उसका रास्ता?
अब ये तो प्रशासन के ऊपर है, अब जैसे जब भी खुलवाया, अभी तो एक हफ्ते का समय दिया है उन्होंने।
जी। बेसिकली आप लोग ने बीती रात पूजा तो कर ली।
हाँ, पूजा वूजा तो अब हो गया, अब जैसे तैसे उसको तो चालू करना था, उन लोग प्रशासन कर लिया। अब आगे देखिए क्या होता है, अभी तो एक हफ्ते का समय दिए हैं, अब आगे जैसा प्रशासन का।
जी।
Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.